चलो जी। हेलो साथियों, कैसे आप सभी? आशा करता हूं सारे भाई बहन अच्छे होंगे और आप सभी का स्वागत है आपके अपने प्यारे से गतिमान बैच में, यानी कि गतिमान में कौन कौन सफर करने के लिए तैयार है। एक बार आगाज है आप सभी के साथ कि हो चुका आगाज रण का, अब युग बदलने की तैयारी, जीत उसी की होगी जिसका संघर्ष रहेगा जारी। तो प्यारे साथियों, आप सभी का welcome है, आप सभी का welcome है एक बार फिर से और बेहतरीन और शानदार क्लास में सभी को गुड इवनिंग, नमस्कार, राम राम, सत श्री अकाल, राधे राधे। और दूसरी बात यह कि जिसने भी अभी तक अपनी तैयारी को जोरों पे शुरू नहीं किया है तो railway का हर एक विद्यार्थी अपनी तैयारी को सही तरीके से शुरू कर दे, क्योंकि मेरे बब्बर सिरो मेहनत इतनी खामोशी से करो कि सफलता एक दिन शोर मचा दे। तो कौन कौन तैयार है जरा आ जाइए भाई साहब मेहनत के दौर पे। गतिमान बैच rpf constable और एसआई के लिए लेक्चर नंबर 16 gk gs की क्लास है आप लोगों की। मिक्स क्वेश्चन है प्रीवियस ईयर क्वेश्चनों के साथ ताबड़तोड़ तरीके से। यहां पे आइएगा, आपका पहला क्वेश्चन आपसे क्या पूछ रहा है आपके सामने स्टार्ट हो चुका है, जल्दी से ताबड़तोड़ आंसर दीजिएगा कि क्वेश्चन नंबर आपका पहला। गुड इवनिंग, नमस्कार, राम राम, सत श्री अकाल, राधे राधे, सभी को प्रणाम भैया, है ना। आजकल क्लास क्यों नहीं हो रही है बताओ साक्षी बेटा? हो रही है, यूपी की क्लास नहीं हो रही है, वो ऐप पे शिफ्ट कर दी गई है इसलिए नहीं हो रही है, वो ऐप पे चल रहा है। आप यूपी वालों के लिए एक नया सरप्राइज बहुत जल्द बड़ा आ रहा है, तो इसके लिए वो है बस मामला, बाकी आप बेफिक्र रहिएगा। तो आइए सभी मिलके करते हैं तैयारी एक बार। क्वेश्चन नंबर वन आपसे क्या पूछ रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी सभ्यता अपने नगर नियोजन के लिए प्रसिद्ध है भाई साहब? निम्नलिखित में से कौन सी सभ्यता अपने नगर नियोजन के लिए जानी जाती है? कमेंट करके आंसर दीजिए मेरे बब्बर शेरो। बहुत बढ़िया। साइंस की क्लास नहीं हुई, साइंस वाले सर की तबीयत खराब हो गई अचानक से, उनको घर जाना पड़ा गांव में। निम्नलिखित में से कौन सी सभ्यता अपने नगर नियोजन के लिए जानी जाती है? तो सिंधु घाटी सभ्यता आपका जो है इंडस वैली सिविलाइजेशन आपका नगर सभ्यता के लिए जानी जाती है कि दुनिया में सबसे पहले टाउनशिप वाली सिविलाइजेशन अगर कोई थी तो वह हड़प्पा सिविलाइजेशन थी कि भारतीय वो लोग हैं जब उस समय पर भी अपने नगर नियोजन को जाने जाते थे उस समय के इंजीनियर। बात समझ में आई? इसको आपका हड़प्पा संस्कृति या हड़प्पा सभ्यता भी हम कहते हैं। रीजन इसके पीछे क्या है कि हड़प्पा सभ्यता हम इसको क्यों कहते हैं, तो ध्यान से देख लो भाई साहब। हड़प्पा सभ्यता हम इसको इसलिए कहते हैं क्योंकि सबसे पहले हड़प्पा सिविलाइजेशन का क्या किया गया था, हड़प्पा सिविलाइजेशन में मतलब सिंधु घाटी सभ्यता में सबसे पहला नगर हड़प्पा नगर की खुदाई की थी किसने भैया? हड़प्पा नगर की खुदाई की किसने? तो हड़प्पा नगर की खुदाई की थी आपका किसने की, ध्यान से देखना आपका जो है दयाराम साहनी ने। सबसे पहला नगर दयाराम साहनी की नेतृत्व में आपका खुदाई में पाया गया 1921 में आपका हड़प्पा, और ये रावी नदी के तट पर था। इसी की वजह से आपका प्यारे साथियों क्या कहा गया इसको, आपका जो है हड़प्पा सिविलाइजेशन, हड़प्पा सभ्यता कहा गया। दूसरी बात आपका जो है ये विश्व के प्राचीनतम नगरीकृत सभ्यता में से एक थी और इसके समकालीन कुछ सभ्यताएं जैसे मिस्र की सभ्यता, मिस्र की सभ्यता इसी के टाइम पीरियड पे थी। जब ये टाइम पीरियड यहां पे था तो मिस्र की सभ्यता भी सेम थी, पर लेकिन वो आपका नगरीकृत नहीं थी। इसके बाद आपका मिस्र की सभ्यता, मेसोपोटामिया की सभ्यता, मेसोपोटामिया की सभ्यता भी आपका आ जाती है भाई साहब। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा आपसे क्या पूछ रहा है। क्वेश्चन नंबर सेकंड आपके स्क्रीन पर ताबड़तोड़ तरीके से कि हड़प्पा सभ्यता में खुदाई से टेराकोटा हल मॉडल आपका जो है कहां मिले हैं। बहुत ही जबरदस्त क्वेश्चन है प्यारे साथियों कि मिट्टी का बना हुआ हल, देसी भाषा में मैं बात करूं तो मिट्टी का बना हुआ हल आपका कहां से प्राप्त हुआ। मिट्टी का बना हुआ हल, बना हुआ हल आपका कहां से प्राप्त हुआ हड़प्पा सिविलाइजेशन में। मैंने आपको एक बात शायद बता रखी है और आपको याद भी होगी कि हड़प्पा सभ्यता जो है, हड़प्पा सभ्यता जो है ये आपका हड़प्पा सिविलाइजेशन बारह लाख निन्यानवे हजार छह सौ वर्ग किलोमीटर में आपका फैली हुई है। बारह लाख निन्यानवे हजार छह सौ वर्ग किलोमीटर में, बारह लाख निन्यानवे हजार छह सौ वर्ग किलोमीटर में आपका फैली हुई है। कितने में भैया? वर्ग किलोमीटर में। आज भारत का क्षेत्रफल बत्तीस सतासी दो सौ तिरसठ है। भारत का क्षेत्रफल बत्तीस लाख सतासी हजार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर है, परंतु हड़प्पा सिविलाइजेशन बारह लाख निन्यानवे हजार छह सौ वर्ग किलोमीटर में फैली हुई थी। इसके पीछे रीजन क्या है कि इसमें बहुत सारे नगर थे। अगर हम बात करें इतिहासकारों के अनुसार लगभग इसमें एक हजार साइट है जो खुदाई में पाई जानी है, परंतु अब तक केवल सौ नगरों को खोजा गया है। अब तक केवल सौ नगर ऐसे हैं जिनको खोजा जा चुका है। अब जिसमें से आपसे पूछ रहा है कि हड़प्पा सभ्यता में खुदाई से टेराकोटा हल, मिट्टी का बना हुआ हल कहां से प्राप्त हुआ? बनावली हिसार हरियाणा, बनावली हिसार हरियाणा से मिट्टी का बना हुआ हल प्राप्त हुआ। लोथल से आपका क्या प्राप्त हुआ? तो विश्व के प्राचीनतम बंदरगाह, विश्व के प्राचीनतम बंदरगाह या गोदीवाड़ा, विश्व के प्राचीनतम बंदरगाह या गोदीवाड़ा के साक्ष्य, बंदरगाह या गोदीवाड़ा के साक्ष्य आपका प्राप्त हुए।
गोदीवाड़ा के साक्ष्य आपका प्राप्त हुए भाई साहब, ध्यान से देखना आप लोग यहीं पे भैया, बात समझ में आई। तो ये भी आपका क्वेश्चन आ जाता है कि विश्व के प्राचीनतम बंदरगाह या गोदीवाड़ा के साक्ष्य कहां से प्राप्त हुए, तो लोथल से आपका प्राप्त हुए हैं, ये भी आपका क्वेश्चन आ जाता है। इसके बाद देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे क्या कह रहा है भाई साहब, क्वेश्चन नंबर थर्ड, अतरंजी खेड़ा पुरातात्विक स्थल कहां पर स्थित है? The Atranji Khera archaeological site is located in, आपका जो है अतरंजी खेड़ा पुरातात्विक स्थल कहां पर स्थित है? मेरे बब्बर शेरो, हिम्मत रखो, मेहनत करने का जज्बा अंदर रखो। कहते हैं कि आपका भाई साहब यूं ही नहीं मिलती मंजिल राही को, एक दिल में जनून सा जगाना पड़ता है। कि यूं ही नहीं मिलती मंजिल राही को, एक दिल में जनून सा जगाना पड़ता है। पूछा चिड़िया से कि कैसे बनाया घोंसला, तो बोली साहब तिनका तिनका उठाना पड़ता है। तो जाहिर सी बात है कि मेहनत करने वालों के लिए आपका जो है असर होगा। अब मेहनत करने वाले लोग ही अपनी सफलता को पा सकते हैं। तो आइए इधर आंसर दीजिएगा कि अतरंजी खेड़ा पुरातात्विक स्थल जो आपका है वो आपका भाई साहब अतरंजी खेड़ा जो पुरातात्विक स्थल है वो कहां से संबंधित है? हिमाचल प्रदेश, उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र या उत्तराखंड? मधु चौधरी, गोरखनाथ का चेला, कुमार शक्ति सिंह चौहान, क्या बात है चौहान साहब, कैसे हैं आप सर? एक बारी कमेंट करके बताइए भैया, बहुत बढ़िया है ना। अतरंजी खेड़ा आपका उत्तर प्रदेश के एटा से संबंध रखता है भैया, उत्तर प्रदेश के एटा से संबंध रखता है। अब दूसरी बात आपको पता होगा, एटा कासगंज आपका इससे एक जिला अलग बना, और कासगंज प्यारे साथियों यहां पे अमीर खुसरो का जन्म हुआ। अमीर खुसरो का जन्म माना जाता है। अमीर खुसरो का जन्म कहां हुआ? तो एक कासगंज पटियाली में, पटियाली कासगंज में आपका इसका जन्म हुआ। पहले एटा हुआ करता था यूपी में भाई साहब, बात समझ में आई। अमीर खुसरो को तोताए हिंद कहा जाता है, यह भी बात आप याद रखना कि अमीर खुसरो को तोताए हिंद कहा जाता है। अगला क्वेश्चन देखिए भाई साहब, पुरालेख शास्त्र किसका अध्ययन है? The epigraphy is the study of what? क्या बात है भाई साहब जी, पुरालेख शास्त्र किसका अध्ययन है? जरा छापना मेरे लाडलो कमेंट आपका। क्या बात है भाई साहब, मेहनत कौन कौन कर रहा है भाई साहब जी। शानू त्यागी कह रहे हैं कासगंज से भाई, बहुत बहुत धन्यवाद आपका, आपने अपना पता बता दिया हमें, है ना। कभी उधर आएंगे तो हम तुमसे जरूर मिलेंगे, ध्यान रखना। मासूम बच्चा संजीव कुमार भाई साहब क्या बात है, ताबड़तोड़ से कमेंट आने चाहिए, आग सी लगनी चाहिए कि इंद्रधनुष यूं ही नहीं बनते, मौसम बरसात तो चाहिए। इंद्रधनुष यूं ही नहीं बनते, मौसम बरसात तो चाहिए। कोशिशें यूं ही रंग नहीं लाती, जोश और जज्बात चाहिए। तो आइए मेरे बब्बर सिरो, छाप दो आपसे क्या कह रहा है।
बहुत बढ़िया जी, क्या बात है, क्या बात है भाई साहब, कुछों का है ना, ध्यान से देखना। पुरालेख शास्त्र किसका अध्ययन है? तो शिलालेखों का। शिलालेख और अभिलेख सबसे पहले किसके लिखे मिले गए, मिले हुए पाए आपका भाई साहब? सम्राट अशोक ने सबसे पहले पत्थरों पे अपनी बातों को लिखना शुरू किया। सम्राट अशोक ने सबसे पहले, सम्राट अशोक ने अपनी बातों को इस पर आपका लिखना शुरू किया, तो इसको शुरू किया। अशोक के कितने प्रमुख शिलालेख थे? तो अशोक के तेरह प्रमुख शिलालेख, अशोक के तेरह प्रमुख शिलालेख थे भैया। कितने? तेरह प्रमुख शिलालेख आपका, तेरह प्रमुख शिलालेख थे अशोक के, और ये आपको पता होगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे क्या कह रहा है, खड़का दो, खड़का दो, खड़का दो। अगला आंसर, हड़प्पा सभ्यता के, के लोग वर्तमान, लोगों को वर्तमान राजस्थान वाले क्षेत्र में कौन सी धातु मिली? वाह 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 वाह। <coughs> कोई अपनी बातन में मत लगो, मैं सही बता रहा हूं तो मैं कूट दूंगा, मैं पकड़ के यहीं, अगर कोई अपनी बातों में लगा रहेगा। बताइए भैया, हड़प्पा सभ्यता के लोगों को वर्तमान राजस्थान में से कौन सी धातु आपका पाई गई? कहीं नहीं गया था बेटा, <coughs> खांसी उठ रही थी तो उसको माइक को स्विच ऑफ करके वो किया था, है ना। हड़प्पा सभ्यता के लोगों को वर्तमान <coughs> राजस्थान में सॉरी कौन सी धातु आपका मिली थी? तो तांबा आपका प्यारे साथियों वहां से आपका मिला था। आज के लिए अगर वर्तमान स्थिति को देखा जाए कि तांबे का उत्पादन सबसे ज्यादा कौन करता है, वर्तमान स्थिति को देखा जाए तो आपके सामने क्वेश्चन है, तांबे का उत्पादन सबसे ज्यादा कौन करता है? तांबे का उत्पादन सबसे ज्यादा कौन सा देश करता है? तो विश्व में चिली देश करता है, चिली देश करता है। वास्तव में तांबे का उत्पादन सबसे ज्यादा विश्व में आपका आज कौन सा देश करता है? तो चिली करता है। हड़प्पा सभ्यता के लोगों को वर्तमान में, है ना, तो आपका जो है <clears throat> कौन सी धातु आपका मिली थी? तो तांबा आपका मिला था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आपका, वेद, उपनिषद, पुराण और धर्म सूत्र किस भाषा में लिखे गए हैं? इस क्वेश्चन का आंसर दीजिएगा। आपसे क्या पूछ रहा है कि <coughs> वेद, उपनिषद, पुराण और धर्म सूत्र किस भाषा में आपका लिखे गए हैं? कमेंट करके बताइए सर, कमेंट करके आंसर दीजिए। आपसे क्या पूछ रहा है। बहुत बढ़िया जी। हैं? वेद, उपनिषद, पुराण, धर्मसूत्र किस भाषा में लिखे गए हैं? तो संस्कृत भाषा में। किस भाषा में लिखे गए हैं सर? संस्कृत भाषा में। वेद का अर्थ क्या होता है? वेद का मतलब होता है ज्ञान, ज्ञान। उपनिषद को क्या कहते हैं भाई साहब? आपका वेदांत कहते हैं। उपनिषद को क्या कहते हैं आपका? वेदांत कहते हैं साहब। क्या कहते हैं आपका? वेदांत कहते हैं। बात समझ में आ गई? ध्यान से देख लेना आप लोग एक बार। वेद का अर्थ होता है ज्ञान, उपनिषद का मतलब होता है वेदांत भैया। दूसरी बात, पुराणों का अध्ययन करने वाला पहला मुसलमान, पुराणों का अध्ययन करने वाला, पुराणों का अध्ययन करने वाला पहला मुसलमान, करने वाला पहला मुसलमान आपका कौन था बेटा? तो पहला मुसलमान आपका कौन है? मुसलमान आपका कौन था? तो अल बरूनी था। पुराणों का अध्ययन करने वाला पहला मुसलमान अल बरूनी था। ये बात भी आपको याद रखनी है, क्वेश्चन इससे पूछा जाता है। बात समझ में ये बौद्ध साहित्य आपका किस ग्रंथ में लिखे गए थे? बौद्ध साहित्य आपका किस ग्रंथ में लिखे गए? तो पाली भाषा में आपका लिखे गए। प्राकृत भाषा आपका प्यारे साथियों किसने यूज की थी? तो आपका जो है अशोक ने। बात समझ में आ गई? तो ये आपका क्वेश्चन आ जाता है, संस्कृत इसका आंसर आ जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, चार जाने माने वर्गों में से पहले स्थान पर कौन सा वर्ण आता है? जी ध्यान से देखना, आपका क्या कह रहा है, आपसे क्वेश्चन पूछ रहा है सर कि आपका चार जाने माने वर्गों में से पहले स्थान पर कौन सा वर्ण था, ये आपसे क्वेश्चन पूछ रहा है। एक बारी ध्यान से सुन लेना कि चार जाने माने वर्णों में से पहले स्थान पर, तो वर्ण व्यवस्था का जिक्र हमें कहां सुनने को मिलता है? कमेंट करके बताओ मेरे बब्बर शेरो। वर्ण व्यवस्था, देखिए वर्ण व्यवस्था की जब भी बात आती है, ध्यान से सुन लेना, वर्ण व्यवस्था की जब भी बात आती है तो ये कहां आपका सबसे पहले मिला? तो ऋग्वेद में कितने मंडल हैं? ऋग्वेद में दस मंडल है, दस मंडल है ऋग्वेद में। अब आपसे क्वेश्चन है अगला, ऋग्वेद के दसवें मंडल के, ऋग्वेद के दसवें मंडल के, ऋग्वेद के दसवें मंडल के, ऋग्वेद के दसवें मंडल के पुरुष सूक्त श्लोक में, कहां पर भैया आपका पुरुष सूक्त श्लोक में, ऋग्वेद के दसवें मंडल के पुरुष सूक्त श्लोक में हमें जानकारी मिलती है किसकी साहब? आपका जो है वर्ण व्यवस्था की। हमें जानकारी मिलती है किसकी? वर्ण व्यवस्था की। और उसमें कितने प्रकार के वर्ण है? चार वर्ण है, चार वर्ण है, ये बात आप ध्यान रखना। ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र, ये सही क्रम है। सबसे ऊपर का ब्राह्मण है, सेकंड पे आपका क्षत्रिय, ऐसे ही आपका ये क्रम है, फिर शूद्र आ जाता है। किस व्यक्ति ने अपनी बुक में भारत की वर्ण व्यवस्था को सात प्रकार का बताया?
किस लेखक ने, किस लेखक ने, किस लेखक ने अपनी बुक में, किस लेखक ने अपनी पुस्तक में, ध्यान से देखना, किस लेखक ने अपनी पुस्तक में, अपनी पुस्तक में वर्ण व्यवस्था को, वर्ण व्यवस्था को कितने प्रकार का बताया भैया? सात प्रकार का बताया। किस लेखक ने अपनी पुस्तक को, पुस्तक में वर्ण व्यवस्था को सात प्रकार का बताया? कमेंट करके आंसर दो। अब मैं आपको बताता हूं, एक व्यक्ति था मेगास्थनीज, एक व्यक्ति था मेगास्थनीज। मेगास्थनीज किसके समय पर भारत आया? चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में भारत आया और उसने बुक लिखी थी इंडिका। उसने उसमें वर्ण व्यवस्था भारत में सात प्रकार की बताई। दिक्कत यह नहीं थी कि चार प्रकार की थी या सात प्रकार की, वर्ण व्यवस्था चार की थी। उसे क्या लगा कि उसने काम के आधार पर लोगों का डिवाइडेशन कर लिया और उसको लगा कि यहां पे जो आपका वर्ण व्यवस्था है वो कितने प्रकार की है, सात प्रकार की है। तो ये क्वेश्चन आपका हो जाता है। क्वेश्चन नंबर एट आपसे क्या पूछ रहा है कि तीन सौ छब्बीस, तीन सौ छब्बीस बीसी में, तीन सौ छब्बीस बीसी में सिकंदर और राजा पोरस के बीच युद्ध किस नदी के किनारे पर लड़ा गया? भाई साहब गजब का सवाल है, आंसर दीजिए एकदम दबा के। ध्यान से सुन लो। पहली बात तो अगर क्लास पसंद आ रही है तो एकदम से दबा के मार दो भाई साहब लाइक। पहले तो अगर क्लास पसंद आ रही है तो दबा के मार देना लाइक, हालांकि कहते नहीं हम लाइक के लिए, मन कर रहा हो तो करना। बाकी दूसरी बात यह कि आप लोगों को मेहनत तो करनी पड़ेगी भैया, आप लोगों को मेहनत तो करनी पड़ेगी, क्योंकि मेहनत के दम पे दुनिया जहान जी, जीती जा सकती है। कि कुछ चढ़ गया तेरा नशा ऐसा, कि कुछ चढ़ गया तेरा नशा ऐसा, भाई ध्यान से सुन लो भाई, कि कुछ चढ़ गया तेरा नशा ऐसा कि ये लत अब जाती नहीं, कि कुछ चढ़ गया तेरा नशा ऐसा कि ये लत अब जाती नहीं, ख्वाब में आती है तू फिर नींद आती नहीं, तेरे नाम की मेहंदी अपने हाथों पे सजाऊंगा, फिर किस्मत और मेहनत की जंग जीत कर दिखाऊंगा, फिर उस मेहनत के पसीने से तेरी मांग सजाऊंगा, ये वर्दी तुम महबूबा है मेरी, मैं तुझे ही दुल्हन बनाऊंगा, तुझे ही दुल्हन बनाऊंगा। ये चौदह तारीख को जिन्होंने कल सुन रहे हो ना नवरात्रा मनाया है बहन भाइयों ने, उनके लिए खास तौर से ये लाइन थी, ठीक है। तो चलिए इसके बाद आपका क्या कह रहा है कि 326 बीसी में आपका सिकंदर और राजा पोरस के बीच युद्ध हुआ, वो किस नदी के किनारे पर लड़ा गया, कमेंट करके बताइए भाई साहब। तो ये लड़ा गया था झेलम के किनारे पर। हाइडस्पिज का युद्ध भी इसको कहा जाता है, हाइडस्पेज का युद्ध भी इसको कहा जाता है। बात समझ में आई? इसको युद्ध को कहा जाता है। राजा पोरस पर आक्रमण किया, सिंध के राजा थे राजा पोरस, सिकंदर ने। सिकंदर महान जब भारत में आक्रमण करने के उद्देश्य से आता है तो वो राजा पोरस से पहला युद्ध करता है, वो जीत जाता है। परंतु राजा पोरस की युद्ध नीति और उसकी महानता को देखकर वो उनका साम्राज्य उनको वापस लौटा देता है। बात समझ में आ गई। दूसरी बात भाई साहब, सिकंदर एकमात्र ऐसा शासक था जिसका जन्म किसी महाद्वीप पे, साम्राज्य किसी महाद्वीप पे, मृत्यु अलग महाद्वीप पे और भाई साहब कब्र किसी महाद्वीप पे। ये देखो भाई साहब आपका जो है, सतलज का प्राचीन नाम क्या है? सतलज का प्राचीन नाम क्या है? सतुद्री। इसके बाद भाई साहब झेलम का प्राचीन नाम कौन बताएगा? कमेंट करके बताओ। झेलम का प्राचीन नाम कौन बताएगा? कमेंट करके बताओ भाई साहब। ओहो, पढ़ लो रामफलो। झेलम का प्राचीन नाम चंबल किसकी सहायक नदी है? यमुना की। चंबल किसकी सहायक नदी है? यमुना की। और यमुना किसकी सहायक नदी है? गंगा की। अब कमेंट करके बताओ झेलम का प्राचीन नाम। झेलम का प्राचीन नाम है वितस्ता। झेलम का प्राचीन नाम क्या है भाई साहब? वितस्ता। क्लियर है मसला एकदम गर्मा गर्म भाई साहब। देखिए क्वेश्चन नंबर नाइन भाई साहब, देखिए किसके लिए बनाए गए नियमों को विनय पिटक नामक पुस्तक में लिखा गया है। बहुत ही सिंपल, साधारण और बढ़िया क्वेश्चन है, ध्यान से देख के बताओ एक बारी कि किसके लिए बनाए गए नियमों को विनय पिटक नामक पुस्तक में आपका जो है लिखा गया था। अब सुनिए इस क्वेश्चन को, ध्यान से समझना इस क्वेश्चन को मेरे बब्बर से रो। देखिए बौद्ध साहित्य को त्रिपिटक कहा जाता है। बौद्ध साहित्य, बौद्ध साहित्य को त्रिपिटक कहा जाता है, त्रिपिटक कहा जाता है। पाली भाषा में आपका लिखे गए, पाली भाषा में आपका ये त्रिपिटक लिखे गए। त्रिपिटक है कौन कौन से? तो त्रिपिटक आपका कौन कौन से? विनय पिटक, विनय पिटक, सूत पिटक, सूत पिटक, अभिधम्म पिटक, अभिधम्म पिटक, ये तीन पिटक हैं। अब ये पूछ रहा है विनय पिटक में किसके लिए बनाए गए नियमों को पुस्तक में लिखा गया था? तो ध्यान से देखना आपका, किसके लिए बनाए गए नियमों को लिखा गया? बौद्ध संघ, यानी कि बौद्ध के संघ, बौद्ध धर्म के प्रचार प्रसार के लिए जो व्यक्ति भगवान बुद्ध या महात्मा बुद्ध के संघ में शामिल थे उनके द्वारा नियम कायदे कानून बनाए गए थे। जैसे पंद्रह वर्ष से कम आयु का नहीं होना चाहिए, चोर नहीं होना चाहिए, किसी राजा के यहां गुलाम नहीं होना चाहिए, बीमार नहीं होना चाहिए, ऐसे लोगों को बौद्ध संघ में शामिल किया जाता था। इसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन आपसे क्या कह रहा है, क्वेश्चन नंबर दस भैया, क्वेश्चन नंबर दस कि निम्नलिखित में से कौन नंद वंश का अंतिम शासक था? खड़का दो आंसर भाई साहब एक बार, क्या कह रहा है आपसे मेरा बब्बर शेरो, बताइए जल्दी से कि ना संघर्ष न तकलीफ, तो क्या खाक मजा है जीने में, और बड़े बड़े तूफान थम जाते हैं जब आग लगी हो सीने में। जी बताइए आपका। साक्षी मान जा बाबू, पढ़ने दे उसे भी, तू भी पढ़ ले, पढ़ लेने दे, पढ़ने दे, पढ़ने दे, साक्षी मान जा। चलिए, निम्नलिखित में से कौन नंद वंश का अंतिम शासक था? तो देखिए भाई साहब, आपको मैं बता दूं, हिरण्यक वंश के बाद आता है, हिरण्यक वंश के बाद आता है नागवंश, नागवंश, और नागवंश के बाद आता है नंदवंश। नंदवंश की स्थापना, ये किसकी बात चल रही है, कौन किसमें है वंश? मगध महाजनपद में, मगध महाजनपद में प्यारे साथी, मगध महाजनपद में। अब सुनिए आप मेरी बात, नंद वंश की जब बात आती है तो इसकी स्थापना किसने की थी? महापद्म नंद ने। किसने की थी भैया? इसकी स्थापना किसने की थी? महापद्म नंद ने। महापद्म नंद ने इसकी स्थापना की थी। महापद्म नंद के बाद उसका बेटा धनानंद गद्दी पर बैठता है। और अब आपका आता है नंद वंश का अंतिम शासक धनानंद था, क्योंकि नंद वंश के अंतिम शासक धनानंद की हत्या करके चंद्रगुप्त मौर्य गद्दी पर बैठा था। नंद वंश के, नंद वंश के अंतिम शासक, नंद वंश के अंतिम शासक, नंद वंश के अंतिम शासक धनानंद की हत्या करके, धनानंद की हत्या करके, हत्या करके, हत्या करके चंद्रगुप्त मौर्य गद्दी पर बैठा। चंद्रगुप्त मौर्य कहां बैठा बेटा? गद्दी पर बैठा। चंद्रगुप्त मौर्य गद्दी पर बैठा था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आपसे क्या कह रहा है आपका जो है, हिरण्यक वंश से मगध के पहले शासक कौन थे? अभी बताया एक सेकंड पहले, अगर गलत करा तो चालान कटेगा। यह क्या हुआ? मासूम पढ़ ले तू भी, यानी तेरी ही कुरम से मान दूंगा मैं अभी, तुझे यहीं कूटूंगा मैं अभी क्लास में, समझ रहा है ना? सुन लो भाई, हिरण्यक वंश से मगध के पहले शासक, तो हिरण्यक वंश की ध्यान से देखना, हिरण्यक वंश की, हिरण्यक वंश की स्थापना, हिरण्यक वंश की स्थापना या मगध महाजनपद, मगध महाजनपद, सुन रहे हो ना? अब सुनिए, हिरण्यक वंश की स्थापना बिंबसार ने, बिंब, बिंबसार ने की थी हिरण्यक वंश की स्थापना, और इसने ही मगध साम्राज्य को बढ़ाने के लिए महत्वपूर्ण कार्य किया। इसके बाद आपका जो है अगला क्वेश्चन, कंटक शोधक, कंटक शोधन नामक न्यायालय का प्रचलन साम्राज्य में था। किस साम्राज्य में कंटक शोधन जैसा न्यायालय हुआ करता था? किस साम्राज्य में कंटक शोधन जैसा न्यायालय हुआ करता था? कमेंट करके बताइए भैया। वाह।
देखिए मौर्य साम्राज्य के दरबार में, मेरी बात सुनना, मौर्य साम्राज्य में, मौर्य साम्राज्य में दो प्रकार के न्यायालय थे, एक कंटक शोधन बेटा, एक कंटक शोधन। मौर्य साम्राज्य में दो प्रकार के न्यायालय थे, कंटक शोधन और एक था धर्म स्थीय, एक आपका था धर्म स्थीय। दो प्रकार के न्यायालय थे, एक कंटक शोधन, एक आपका धर्म स्थीय। कंटक शोधन न्यायालय जो था, ध्यान से देखना, एक कंटक शोधन है और एक आपका धर्मस्थीय है। सुनना पहले मेरी बात को अच्छे से भैया, कंटक शोधन न्यायालय, धर्मस्थीय न्यायालय। अब आज भी वर्तमान में दो न्यायालय होते हैं, दीवानी न्यायालय और फौजदारी न्यायालय। फौजदारी, दीवानी न्यायालय और फौजदारी न्यायालय आज भी आपका है ना। कोई बात नहीं मधु, आप जा सकते हो डॉक्टर के पास बेटा, तबीयत पहले जरूरी है, उसके बाद, है ना। बताइए आपका, अब आपसे पूछ रहा है ये दीवानी न्यायालय और फौजदारी न्यायालय, ये दो प्रकार के न्यायालय उस समय हुआ करते थे, आज भी होते हैं, पर लेकिन उस समय इनका नाम कंटक शोधन और धर्मस्थीय था। फौजदारी न्यायालय ऐसे जैसे मान लिया दो दो गुट आपस में लड़ गए, जैसे तुम क्लासों में लड़ रहे हो और तुमने आपस में एक दूसरे का सिर फोड़, लड़ाई झगड़ा मारी, सिर फोड़ दिया, टांग तोड़ दी, हाथ तोड़ दिया, ऐसे मामले होते हैं फौजदारी न्यायालय। दीवानी न्यायालय वो न्यायालय जैसे मान लिया आपका जो है क्या होता है भाई साहब, जमीन जायदाद दहेज, ऐसे केस होते हैं, वो आपका सिविल में इसमें आते हैं। तो ये किसके साम्राज्य में था? तो मौर्य साम्राज्य में इस प्रकार के आपका हुआ करते थे। इसके बाद देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे क्या कह रहा है, क्वेश्चन नंबर तेरह, कि भारत के किस प्रसिद्ध व्यक्ति ने मालविक अग्निमित्रम लिखी और उन्हें भारत का शेक्सपियर भी कहा जाता है। एक क्वेश्चन से दो क्वेश्चन जी सर, टॉपिक वाले थ्योरी क्लास दो ना प्लीज। कहाँ कर रहे हो, कहाँ करा कर रहे हो, कर रहा है, क्या कह रहे हो भैया, तो हमारी समझ में ना आई थारी बात है मेरे बीरा। बताइए अगला क्वेश्चन। अरे ओ मासूम पढ़ ले भैया, पढ़ ले रामफल, पढ़ ले। भारत के किस प्रसिद्ध व्यक्ति ने मालविक अग्निमित्र लिखी और उन्हें भारत का शेक्सपियर भी कहा जाता है? तो कालिदास को कहा जाता है। कालिदास ने ही मालविक अग्निमित्र आपका लिखी है। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस किसकी दिल्ली सल्तनत पर राज नहीं किया? निम्नलिखित में से किसने दिल्ली की सल्तनत पर राज नहीं किया था, यह बताइए आपका जो है। अगला क्वेश्चन आपसे क्या कह रहा है जी, निम्नलिखित में से किसने दिल्ली की सल्तनत पर राज नहीं किया, यह आपसे पूछ रहा है सर, कमेंट करके बताइए आपका। बेहतरीन क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किसने दिल्ली की सल्तनत पर, है ना, बताइए आपका, दिल्ली की सल्तनत पर राज नहीं किया। तो आपको एक बात पता होगी, दिल्ली सल्तनत पर शासन करने वाले वंश, दिल्ली सल्तनत पर, दिल्ली सल्तनत पर शासन करने वाले, शासन करने वाले वंश, दिल्ली सल्तनत पर शासन करने वाले वंश आपका कौन कौन से हैं भैया? तो दिल्ली सल्तनत पर शासन करने वाले वंश कौन कौन से हैं? सबसे पहले आया था गुलाम वंश। गुलाम वंश कब आपका? 1206 में। 1206 में गुलाम वंश की स्थापना होती है। गुलाम वंश के बाद आया खिलजी वंश, खिलजी वंश, फिर आया तुगलक वंश, तुगलक वंश, फिर आया सैयद वंश, और सैयद वंश के बाद आया दिल आपका जो है लोदी वंश। फिर लोदी वंश का अंत हो गया 1526 में। 1526 में पानीपत के पहले युद्ध में बाबर ने आपका जो है मुगल वंश की स्थापना कर दी, मुगल वंश की स्थापना कर दी, है ना, मुगल वंश की स्थापना कर दी। तो दिल्ली सल्तनत पर शासन करने वाले वंश थे ये। क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है कि दिल्ली सल्तनत में सबसे लंबे समय तक शासन करने वाले राजा वंश आपका कौन था? तो दिल्ली सल्तनत में सबसे लंबे समय तक शासन करने वाला वंश, दिल्ली सल्तनत में, दिल्ली सल्तनत में सबसे लंबे समय तक शासन करने वाला वंश, सबसे लंबे समय तक, लंबे समय तक शासन करने वाला वंश, लंबे समय तक शासन करने वाला वंश आपका कौन सा है? तो तुगलक वंश है जी। कौन सा है भैया आपका? तुगलक वंश। दिल्ली सल्तनत में सबसे लंबे समय तक शासन करने वाला वंश तुगलक वंश है जी। इसके बाद आपका क्वेश्चन आता है, राजा कौन था सबसे लंबे समय तक शासन करने वाला? मोहम्मद बिन तुगलक। अगर आपसे यह पूछे कि मुस्लिम राजाओं में सबसे लंबे समय तक शासन करने वाला वंश कौन सा था, तो आपका जो है मुगल वंश ने सबसे लंबे समय तक शासन किया भारत पे मुस्लिम राजाओं में। और मुगल वंश में से राजा था अकबर, जिसने सबसे लंबे समय तक शासन किया। तो ये आपका क्वेश्चन आ जाता है पूरी डिटेल के साथ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, शेर शाह द्वारा जारी, शेर शाह द्वारा जारी किया गया चांदी का सिक्का क्या कहलाता है? शेर शाह के द्वारा जारी किया गया चांदी का सिक्का आपका क्या कहलाता है? शेर शाह सूरी ने GT road, Grand Trunk Road का निर्माण करवाया, इसे शेरशाह सूरी मार्ग कहा जाता था। यह शेरशाह सूरी मार्ग इसने कहां से कहां तक बनवाया था, यह भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जाता है कि शेरशाह सूरी मार्ग आपका कहां से कहां तक था। तो ये बात शायद आपको पता होनी चाहिए, और वैसे पता भी होगी, हो सकता है कि मैं ही अपने आप में तीर मार रहा हूं, है ना, तो कि भाई मुझे ही ज्यादा पता है। तो ये आपका जो है भारत की स्थिति। अब मैं आपको बताता हूं ये कहां से कहां तक बना था। तो बांग्लादेश के सोनार से लेकर, यहां पे एक जगह है सोनार, बांग्लादेश के सोनार से लेकर पाकिस्तान के आपका अटोक तक, पाकिस्तान के अटोक तक जीटी रोड का निर्माण करवाया। आज वर्तमान में जो उस समय शेरशाह सूरी ने जीटी रोड बनवाई थी वो आज कौन कौन सी है? तो वो पाकिस्तान से तो संबंध खत्म, तो अमृतसर से, अमृतसर से यानी कि आपका एनएच, एनएच वन से NH one plus NH two, NH two, तो ये आपका आ जाता है दिल्ली से कलकत्ता, दिल्ली से कलकत्ता और अमृतसर से Delhi, NH one NH two दोनों को मिला के जीटी रोड कहा जाता है। उस समय ये पाकिस्तान, बांग्लादेश के सोनार से लेकर और पाकिस्तान के अटोक तक थी। सोनार, अमार सोनार बंगला बांग्लादेश के राष्ट्रीय गान में भी आता है, अगर आपको ध्यान हो तो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा, क्वेश्चन नंबर 16, अभिनव भारत नामक संस्था की स्थापना निम्नलिखित में से किसने की थी? कमेंट करके बताइए भैया। अभिनव नामक, है ना, अरे पढ़ लो यार, तुम अपने ही मजे में आ रहे हो सब, तुम्हारे लिए कितनी भी मेहनत कर लो तुम कभी साथ देने के लिए तैयार नहीं होते। दिल में एक ठ, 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 क्या क्या मैं उसे ठेस सी रह जाती है। चे देखिए आपका अभिनव भारत नामक संस्था की स्थापना निम्नलिखित में से किसने की थी? तो अभिनव भारत नामक संस्था की स्थापना किसने की थी, कमेंट करके बताइए। तो आपका विनायक दामोदर सावरकर ने, वीडी सावरकर जिनको बोला जाता है, इन्होंने पहले मित्र मेला नामक संस्था की स्थापना की, मित्र मेला नामक संस्था बनाई, मित्र मेला नामक संस्था अपने साथियों के साथ मिलकर बनाई थी। किसने? वीडी सावरकर ने। और मित्र मेला संस्था को ही बाद में इन्होंने मित्र मेला संस्था बनाई थी। कब आपका? 1899 में। 1899 में मित्र मेला संस्था बनाई। उसके बाद 1904 में उसी का नाम बदलकर आपका क्या कर दिया गया? अभिनव भारत कर दिया गया वीडी सावरकर जी के द्वारा। प्यारे साथियों नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा, आपसे क्या पूछ रहा है क्वेश्चन नंबर 17 कि निम्नलिखित ऐतिहासिक घटनाओं को उनके कालक्रम अनुसार व्यवस्थित करें। भाई साहब ध्यान से देख लो क्वेश्चन को, लगातार निरंतरता के साथ रुक के भाई साहब रुक जाओ। निम्नलिखित ऐतिहासिक घटनाओं को उनके कालक्रम अनुसार व्यवस्थित करें। चंपारण सत्याग्रह आपका 1917, चंपारण सत्याग्रह 1917, बंगाल विभाजन 1905 और जलियांवाला बाग हत्याकांड 1919 में हुआ था। अब बात बता दो जी आपका आंसर क्या आ रहा है। तो यानी कि सेकंड, इसके बाद फर्स्ट और फिर आपका थर्ड, 2 1 3, यानी कि सी ऑप्शन इसका राइट आंसर है। आप सभी को पता है गांधी जी का पहला सत्याग्रह आंदोलन चंपारण सत्याग्रह, गांधी जी का पहला आंदोलन, गांधी जी का गांधी जी का पहला सत्याग्रह आपका कौन सा था? तो गांधी जी का पहला सत्याग्रह यही था। इसके बाद आपका बंगाल विभाजन 1905 में करजन के समय पर हुआ, करजन के समय पर हुआ। जलियांवाला बाग हत्याकांड 13 अप्रैल 1919 को रॉलेट एक्ट के विरोध में जब लोग इकट्ठा हुए तब आपका डॉक्टर सत्यपाल और सैफुद्दीन किचलू की गिरफ्तारी के बाद तब यह आया। इसके बाद देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, ब्रिटिश संसद में, ब्रिटिश संसद में सदस्य बनने वाले पहले भारतीय कौन थे बताइए। ब्रिटिश संसद में सदस्य बनने वाले पहले भारतीय व्यक्ति कौन थे, उनका नाम कमेंट करके बताइए भैया, जल्दी से बताइए आपका क्या करें। सही बताओ सर। देवेश शिवहरे सर, मैंने गलत बताया इसमें कुछ? चंपारण सत्याग्रह 1917 में नहीं हुआ, बंगाल विभाजन 1905 में नहीं हुआ, जलियांवाला बाग हत्याकांड 13 अप्रैल 1919 नहीं हुआ। मैंने क्या गलत बताया भाई? इससे पहले मैं आजा। मित्र मेला नामक संस्था 1899 में बनी, विनायक दामोदर सावरकर ने नहीं बनाई नासिक में। सही बताओ सर, मैं कौन सा गलत बता रहा हूं भाई, बताइए। ब्रिटिश संसद में सदस्य बनने वाले पहले भारतीय का नाम दादा भाई नौरोजी। दादा भाई नौरोजी को the grand old man of India, the grand old man, old man of India, old man of India कहा जाता है। इसके बाद दादा भाई नौरोजी, दादा भाई नौरोजी ने एक बुक लिखी थी, इनकी बुक का नाम क्या था? दादा भाई नौरोजी ने एक बुक लिखी थी the poverty and un British rule of India, the poverty and un British rule of India, un British rule of India, un British rule of India. ये बुक किसने लिखी थी? इन्होंने ही लिखी थी। इन्होंने ही आपका प्रति व्यक्ति आय, भारतीयों की, भारतीयों की प्रति व्यक्ति आय बताने वाले, भारतीयों की प्रति व्यक्ति आय बताने वाले, प्रति व्यक्ति आय बताने वाले, भारतीयों की प्रति व्यक्ति आय बताने वाले, है ना, पहले भारतीय हैं, बताने वाले पहले व्यक्ति हैं जिन्होंने बीस रुपए, बीस रुपए आपका सालाना प्रति व्यक्ति आय बताई थी उस समय। बीस रुपए आपका सालाना प्रति व्यक्ति आय बताई थी उस समय पर इन्होंने, प्यारे साथियों। अगला क्वेश्चन देखिए आपसे क्या कह रहा है, महात्मा गांधी ने निम्नलिखित में से किसका समर्थन नहीं किया था? महात्मा गांधी जी ने निम्नलिखित में से किसका समर्थन नहीं किया, ये कमेंट करके आपसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है। बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है, थोड़ा सा लगातार साथ दे दीजिएगा, मेरी आपसे रिक्वेस्ट है।
सबसे पहले इनकम की गणना इन्होंने ही की थी। मतलब मैं आपसे सिर्फ ये कह रहा हूं, आपकी क्लास का समय चौदह मिनट का बचा हुआ है, तेरह मिनट का, और तेरह मिनट अगर आप क्लास में लगातार साथ देते हैं तो आपका संख्या बल अपने आप डेढ़ सौ पार हो जाएगा। थोड़ी सी जान लगा दीजिएगा, इतना समय आपसे रिक्वेस्ट है, बाकी कोई बात ही नहीं है बेटा। महात्मा गांधी ने निम्नलिखित में से किसका समर्थन नहीं किया? मद निषेध, भारी उद्योग, ग्राम पंचायत, श्रम की गरिमा। तो भारी उद्योग का इन्होंने कभी नहीं कहा, इन्होंने लघु उद्योग को बढ़ावा देने की बात कही। लघु उद्योग लगाए जाए, स्मॉल इंडस्ट्री लगाई जाए, ग्रामीण क्षेत्र को बढ़ावा मिले, इन्होंने इसकी बात कही थी, है ना। इसके बाद आपका अगला क्वेश्चन आपसे क्या कह रहा है, ध्वनि की तीव्रता की एसआई इकाई क्या है? ध्वनि की तीव्रता की एसआई इकाई क्या है? कमेंट करके आंसर दीजिए भैया। आपसे पूछ रहा है, सिंपल और साधारण क्वेश्चन है, कोई न लड़ाई है ना वो है। बताइए आपसे कि ध्वनि की तीव्रता की एसआई इकाई क्या है? SI unit of intensity of sound. देखिए ध्वनि प्रदूषण को मापने का यंत्र आपसे पूछ ले, ध्वनि प्रदूषण को, ध्वनि प्रदूषण को मापने का यंत्र, ध्वनि प्रदूषण को मापने का यंत्र आपका कौन सा है? तो ध्वनि प्रदूषण को मापने का यंत्र होता है आपका भाई साहब वॉट प्रति वर्ग किलोमीटर। क्या होता है? डेसिबल। डेसिबल से आपका उसकी नपाई होती है, डेसिबल प्यारे साथियों। अब बताइए इसमें किससे नापा जाता है ध्वनि प्रदूषण को, बताइए। घूम गई चक्री, वाट प्रति वर्ग मीटर। ध्वनि की तीव्रता की एसआई इकाई वाट प्रति वर्ग मीटर, डेसिबल नापता है। ध्वनि प्रदूषित सबसे बड़ा शहर, ध्वनि प्रदूषित शहर आपका कौन सा है? ध्वनि प्रदूषित शहर आपका मुरादाबाद है, भारत का। मुरादाबाद है भारत का। और ये आपका जो है पीतल नगरी के नाम से जाना जाता है, यूपी में है, पीतल नगरी के नाम से जाना जाता है। भारी उद्योग होने के कारण यहाँ पे शोर शराबा ज्यादा रहता है। और विश्व में आपका है जो आपका क्या है भैया, विश्व में जो आपका है वो है ढाका। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 21, एनीमोमीटर से दिए गए विकल्पों में से क्या मापा जाता है? एनीमोमीटर में दिए गए एनीमोमीटर से दिए गए विकल्पों में क्या मापा जाता है? कमेंट करके बताइए सर, एनीमोमीटर से हम क्या माप सकते हैं, ये आपसे पूछ रहे हैं। एनीमोमीटर से, है ना सर, आप आराम से पढ़ाते हो, वाह देवांश शिवहरे जी, क्या बात है सर, दिल खुश कर दिया आपने। और क्या है, गतिमान ट्रेन भगा दूं। एनीमोमीटर से दिए गए विकल्पों में से क्या मापा जाता है? तो वेग।
कह लो या हवा की गति कह लो, हवा की गति या वेग आप कह लो, तो ये आपका मापा जाता है इसी से भैया। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी एक अक्रिय गैस है जो सामान्यतः लाइट बल्बों में पाई जाती है? इससे सिंपल सवाल तो कोई हो ही नहीं सकता। बताइए आपका क्या कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी एक अक्रिय गैस है जो सामान्यतः लाइट बल्बों में पाई जाती है? सिंपल क्वेश्चन है भाई साहब, कतई कतई सिंपल और साधारण क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सी एक अक्रिय गैस है जो सामान्यतः लाइट बल्बों में पाई जाती है? ऑर्गन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन या आपका रेडॉन। प्यारे साथियों कमेंट करके बताओ जी। ऑर्गन होता है बल्बों में भरा हुआ, ऑर्गन क्या होता है आपका? बल्ब में भरा हुआ। बल्ब का जो तंतु बना होता है वो आपका किससे बना होता है? बल्ब का जो ऊपर का तंतु बना होता है वो किसका? टंगस्टन का बना होता है भैया। किसका बना होता है बेटा? टंगस्टन का बना होता है। हाइड्रोजन सबसे हल्की गैस होती है बेटा। क्या होता है आपका? सबसे हल्की गैस आपका कौन सी होती है? तो सबसे हल्की गैस आपका यही होती है भैया। बात समझ में आ गई। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा आपसे क्या पूछ रहा है कि निम्नलिखित में से कौन विद्युत रोधी है? निम्नलिखित में से क्या विद्युत रोधी है? कमेंट करके बताइए। टंगस्टन का होता है बल्ब के ऊपर का तंतु बना हुआ, फिलामेंट कैसे हो जाएगा? चलिए, निम्नलिखित में से क्या विद्युत रोधी है? तांबा, लकड़ी, पारद, एल्युमिनियम। अरे लकड़ी में बिजली थोड़ी आवे है, तांबे में तो तार चले तांबे के तो। क्लियर। अगला क्वेश्चन, दूध में पाए जाने वाला मुख्य प्रोटीन कौन सा होता है साहब? दूध में पाए जाने वाला मुख्य प्रोटीन कौन सा होता है? बढ़िया क्वेश्चन है सर। दूध में पाए जाने वाला, दूध में पाए जाने वाला मुख्य प्रोटीन आपका कौन सा होता है? दूध में पाए जाने वाला मुख्य प्रोटीन आपका कौन सा होता है? कैसीन होता है, जिसके कारण, जिसके कारण दूध का रंग, दूध का रंग सफेद होता है, जिसके कारण दूध का रंग सफेद होता है। अच्छा, गाय के दूध में कौन सा पाया जाता है? गाय के दूध में कैरोटीन, कैरोटीन। ठीक है भैया, ये आ गया जी आपका। अगला क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से प्रकाश संश्लेषण के लिए किसकी जरूरत नहीं होती? फोटोसिंथ। अगला क्वेश्चन देखिए 25, निम्नलिखित में से प्रकाश संश्लेषण के लिए किसकी जरूरत नहीं होती? कमेंट करके बताइए सर आपका। निम्नलिखित में से प्रकाश संश्लेषण फोटोसिंथेसिस प्रक्रिया में किसकी जरूरत नहीं होती?
हार्ड क्वेश्चन कल से ले आएंगे सर, हार्ड ही करा रहा था वैसे तो मैं आपसे। निम्नलिखित में से प्रकाश संश्लेषण के लिए किसकी जरूरत नहीं होती? फोटोसिंथेसिस प्रक्रिया में किसकी जरूरत नहीं होती? जल, धूप, क्लोरोप्लास्ट, ऑक्सीजन, किसकी नहीं होती? अब इसमें तुम्हारा सबका कटवा दूं। कुणाल घोष जी, अरविंद चंद्रा, सब आंसर सही दे रहे हैं जी। निम्नलिखित में से प्रकाश संश्लेषण के लिए किसकी जरूरत नहीं होती? ऑक्सीजन की। ऑक्सीजन को तो पेड़ छोड़ते हैं ना, क्लोरोप्लास्ट, धूप, जल, ये तो चाहिए, तभी तो फोटोसिंथेसिस होगा। ठीक है भैया, next question, question number 26, निजता का अधिकार किसके अधीन आता है बेटा? निजता का जो अधिकार है वो किसके अधीन आता है? कमेंट करके बताइए भैया। कट गया, बताइए क्या कह रहा है कि निजता का अधिकार, राइट टू प्राइवेसी। देखिए राइट टू प्राइवेसी मौलिक अधिकार बनाया गया, फंडामेंटल राइट बनाया सुप्रीम कोर्ट ने। अब निजता के अधिकार का मतलब यह नहीं है कि तुम्हारा, तुम फोन चला रहे हो, तुम्हारे पिताजी आके कहें भाई फोन दिखा क्या कर रहा है, तुम कहो सुन पिताजी मेरी बात, पिताजी सुनो मेरी बात कि भैया राइट टू प्राइवेसी मेरा अधिकार है, मैं अपनी सोना से बात करूं, बाबू से बात करूं, तुम कैसे रोक लोगे? तुम्हारा जो पिताजी भाई साहब उसी समय जूते से करेंगे इलाज, तो फिर क्या होगा तुम्हारे साथ बताओ। तो ऐसी स्थिति में निजता का अधिकार किसके अधीन आता है? तो भाई साहब आर्टिकल 21 के अधीन आपका निजता का अधिकार है। क्या ये बात सही है? हाँ जी, राइट टू प्राइवेसी प्राण एवं दैहिक की स्वतंत्रता के अधीन आता है, है जी, प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता के अधीन। और तुम कह के दिखाइए जी मुझे अपने बाबू से बात करनी है, पिताजी अपना फोन दो, ये मेरा राइट टू प्राइवेसी है। हैं? है थोड़ी है, चप्पल की बरसात लो फिर तुम। अगला क्वेश्चन भैया, भारतीय संविधान में संशोधन का प्रस्ताव निम्नलिखित में से किस देश के संविधान से लिया गया? इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में जो आपका संविधान संशोधन, कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट का जो आपका जो है, अ, प्रॉपर शेड्यूल है वो कहां से लिया गया? तो भैया दक्षिण अफ्रीका से। आपका संविधान संशोधन की प्रक्रिया किस आर्टिकल में है? संविधान संशोधन की प्रक्रिया, संविधान संशोधन की प्रक्रिया किस आर्टिकल में है? तो संविधान संशोधन की प्रक्रिया ये आपका किस में है भैया? तो संविधान संशोधन की प्रक्रिया है आपका किस में बाबू? ये आ जाती है जी आपका आर्टिकल तो संविधान संशोधन की प्रक्रिया आर्टिकल 368 में है जी। बात समझ में आ गई। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आपसे क्या पूछ रहा है, निम्नलिखित में से क्या भारत के संविधान की विशेषता नहीं है? क्वेश्चन नंबर 28, निम्नलिखित में से क्या भारत के संविधान की विशेषता नहीं है? बताइए जी आपका क्या कह रहा है आपसे कि निम्नलिखित में से क्या भारत के संविधान की विशेषता नहीं है? आज रास्ता बना लिया तो कल मंजिल भी मिल जाएगी, हौसलों से भरी ये कोशिश एक दिन जरूर रंग लाएगी। निम्नलिखित में से क्या भारत के संविधान की विशेषता नहीं है? संघीयता, मूलभूत अधिकार, सत्ता का विभाजन, एकात्मक प्रणाली। एकात्मक प्रणाली भारत के संविधान का विशेषता नहीं है। अगला क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान में न्यायिक पुनर्वलोकन, भारतीय संविधान में न्यायिक पुनर्वलोकन की शक्ति और न्यायपालिका की स्वतंत्रता का प्रावधान किस देश के संविधान से लिया गया है? कमेंट करके बताइए भैया। क्या पूछ रहा है आपसे, है ना? भारतीय संविधान में न्यायिक पुनर्वलोकन की शक्ति और न्यायपालिका की स्वतंत्रता का प्रावधान किस देश से लिया गया है? कमेंट करके बताइए भैया आपका। तो ये कहां से लिया गया है? अमेरिका से। ये आपका कहां से लिया गया? अमेरिका से। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रपति अपना इस्तीफा किसे संबोधित करता है? राष्ट्रपति, है ना, ध्यान से देखना, यूपी पुलिस की क्लास बेटा जल्द चलेंगे, उनके लिए एक बड़ा सरप्राइज आ रहा है, थोड़ा सा समय दो, जल्द चलेंगे, कुछ अच्छा होगा, बढ़िया होगा, डेडिकेट डेडिकेटेडली यूपी वालों के लिए होगा, स्पेशली यूपी वालों के लिए होगा। बात समझ में आ गई। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आपसे क्या कह रहा है कि राष्ट्रपति अपना इस्तीफा किसको संबोधित कर सकता है? तो उपाध्यक्ष, उपाध्यक्ष मतलब उपराष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति को यह अपना इस्तीफा दे सकता है राष्ट्रपति जब चाहे, अगर उसको लेना हो। चलिए जी इसके बाद अगला क्वेश्चन, भारतीय संविधान का निम्नलिखित में से कौन सा आर्टिकल राष्ट्रपति के महाभियोग की प्रक्रिया प्रदान करता है? भाई साहब अगर राष्ट्रपति पर महाभियोग चलाना हो तो किस आर्टिकल के तहत चला सकते हैं? यूएसए के संविधान से भारत के संविधान में महाभियोग की प्रक्रिया ली गई है। कहां से भैया? यूएसए के संविधान से, यूएसए के संविधान से भारत के संविधान में इसकी प्रक्रिया आपका ली गई है। आर्टिकल इकसठ, आर्टिकल 61 इंपीचमेंट, ये केवल तभी चलाया जा सकता है जब राष्ट्रपति संविधान का उल्लंघन कर दे। जब राष्ट्रपति संविधान का उल्लंघन करे ये केवल तभी आपका चलाया जा सकता है। अगला क्वेश्चन देखिए, राज्यसभा के सदस्यों का निर्वाचन वर्षों में कालावधि के लिए होता है, यानी कि राज्यसभा का खुद का तो कोई अपना टाइम पीरियड होता नहीं, तो राज्यसभा के सदस्य जो इलेक्ट होकर आते हैं उनका टाइम पीरियड कितना होता है? तो छह वर्ष का होता है। प्रत्येक दो वर्ष बाद, प्रत्येक दो वर्ष बाद एक तिहाई सदस्य, दो वर्ष बाद एक तिहाई सदस्य क्या हो जाते हैं? एक तिहाई सदस्य रिटायर हो जाते हैं। प्रत्येक दो वर्ष बाद राज्यसभा के सदस्यों का टाइम पीरियड छह वर्ष का होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि भारत में स्थापित पहला उच्च न्यायालय कौन सा है? भारत में स्थापित पहला उच्च न्यायालय कौन सा है, है ना?
अब एक क्वेश्चन मेरी बात को ध्यान से सुनना, ये आपका बात ठीक है। अब बात आती है इसी में कि भारत में स्थापित उच्च न्यायालय कौन सा है। तो अब वर्तमान में कितने हाई कोर्ट हैं? वर्तमान में भारत में 25 हाई कोर्ट हैं। वर्तमान में भारत में 25 हाई कोर्ट है, 25 भाई साहब। 25वां हाई कोर्ट आपका अमरावती बना है, ये बात आपको पता होगी, आंध्र प्रदेश का नया आपका। अब सवाल कह रहा है कि मद्रास, बॉम्बे, दिल्ली, कोलकाता आपका जो है, है ना, मद्रास, मुंबई, <coughs> दिल्ली, कोलकाता कौन सा बना था? जी कलकत्ता पहला बना था 1773 में कलकत्ता बना था, या सुप्रीम कोर्ट बना था पहला, बताइए वहां पे। हाँ जी, है? एक मिनट बस मैक्सिमम। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन आपका क्या कह रहा है, क्वेश्चन नंबर 34, राज्यपाल का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? तो राज्यपाल का कार्यकाल 5 वर्ष का होता है, आपको पता है। राज्यपाल की नियुक्ति कौन करता है? तो प्रधानमंत्री की सलाह पर, प्रधानमंत्री की सलाह पर, प्रधानमंत्री की सलाह पर राष्ट्रपति करता है साहब। प्रधानमंत्री की सलाह पर राष्ट्रपति नियुक्ति करता है इसकी। बात समझ में आ गई। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा मौलिक अधिकार 44वें संविधान संशोधन के द्वारा समाप्त कर दिया गया? क्वेश्चन नंबर 35 है आपके स्क्रीन पर, ध्यान से देख लेना इस क्वेश्चन को आप लोग, है ना। कौन सा मौलिक अधिकार 44वें संविधान संशोधन के द्वारा समाप्त कर दिया गया? कमेंट करके बताइए सर। कौन सा मौलिक अधिकार 44वें संविधान संशोधन कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट के द्वारा समाप्त कर दिया गया? कमेंट करके बताइए, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आपका संपत्ति का अधिकार है, 44वें संविधान संशोधन 1978 में आपका इसको समाप्त कर दिया गया। अब मौलिक अधिकार रह गए 6। संविधान सभा द्वारा राष्ट्रीय गान को कब अपनाया गया था? ये क्वेश्चन आपका होमवर्क के लिए क्लास के बाद में आपको कमेंट करके आंसर देना है ना। आज की इस क्लास को यहीं पे विराम देते हैं। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, आपने क्लास में साथ दिया। फिर एक लाइन लास्ट में सुनते जाना, मेरी बात को ध्यान से सुन लेना कि कहते हैं कि कुछ चढ़ गया तेरा नशा ऐसा, है ना। कल भाई साहब इस बात के लिए बहुत लोगों ने फॉलो किया होगा, कल बहन भाइयों का नवरात्रा था अंतिम, कि कुछ चढ़ गया तेरा नशा ऐसा कि ये लत अब जाती नहीं, ख्वाब में आती है तू फिर नींद आती नहीं। कि कुछ चढ़ गया तेरा नशा ऐसा कि ये लत अब जाती नहीं, ख्वाब में आती है तू फिर नींद आती नहीं। तेरे नाम की मेहंदी अपने हाथों पे सजाऊंगा, फिर किस्मत और मेहनत की जंग जीत कर दिखाऊंगा। फिर उस मेहनत के पसीने से तेरी मांग सजाऊंगा, ये वर्दी तो महबूबा है मेरी, मैं तुझे ही दुल्हन बनाऊंगा, तुझे ही दुल्हन बनाऊंगा। तो गलत मत लिया करो शब्दों को, ठीक है ना। वर्दी को दुल्हन बनाने की बात चल रही है, कभी तुम दूसरी शादी की बात देख रहे हो, वो तो बड़ी मुश्किल है बिना नौकरी के, ठीक है ना। चलिए खैर, बहुत बहुत धन्यवाद आपका एक बार फिर से। जय हिंद, जय भारत। मेरे बाद ललित सर की क्लास है, सभी लोग उसमें जुड़े। फिर मुलाकात होगी कल आप सभी से एक बार।